Hello दोस्तों, मैं हूँ रोहित और आप सभी का एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो चलिए आज कुछ सीख लेते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप अगर नया फ़ोन लेते हो या फिर किसी भी दूसरे फ़ोन में या फिर इसी फ़ोन में अगर आप whatsapp को अनइंस्टॉल करते हो तो आपका सारा चैट जो है डिलीट कर दिया जाता है और वीडियो और फ़ोटो भी डिलीट कर दिए जाते हैं जो कि आपके whatsapp में होते हैं वो वहाँ से डिलीट कर दिए जाते हैं और चैट या ग्रुप आप बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर सकते अगर आप दूसरे फ़ोन में अपना whatsapp चलाते हो या फिर इसी फ़ोन में अनइंस्टॉल करके फिर से इंस्टॉल करते हो। तो आज के इस वीडियो में यही बताऊंगा मैं कि किस तरह से आप अगर अपने नया फ़ोन लिया है उसमें whatsapp चलाते हो तो आपकी जो पुरानी चैट है जो आपने यहीं whatsapp पर जो कर रखी है उस उसको उस, उस मोबाइल में जैसा यहाँ पर चल रहा है वैसा वैसा ही वहाँ पर कैसे चैट को फिर से लाएँ, या फिर इसी फ़ोन में आप अगर अनइंस्टॉल करते हो और फिर से इंस्टॉल करते हो तो फिर से आप वही चैट कैसे खोल सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो आपको whatsapp को ओपन कर लेना है। यहाँ पर whatsapp में ओपन कर रहा हूँ और यहाँ पर आपको थ्री डॉट पर क्लिक करना है जो कि ऊपर की तरफ आते हैं। तो यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद आपको जाना है सेटिंग पर। सेटिंग पर चले जाइएगा आप। सेटिंग पर जाने के बाद आपको यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, तो आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है चैट का। यहाँ पर चैट्स का ऑप्शन दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है और ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा चैट backup, जो कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। चैट backup पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर चैट backup पर backup पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर ऐसा इंटरफेस खुलकर आ जाता है। तो यहाँ पर आपको backup टू गूगल ड्राइव यहाँ पर नेवर होगा, तो यहाँ पर डेली कर दीजिएगा। यहाँ पर डेली पर आप क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पर आपको जो भी ईमेल एड्रेस है वो यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिएगा। तो मैं यहाँ पर फिर से एक ईमेल एड्रेस यहाँ पर सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो यहाँ पर सिलेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है, ईमेल एड्रेस आपका सिलेक्ट हो चुका है। अब यहाँ पर backup ओवर, यहाँ पर गूगल अकाउंट जो आ चुका है इसको कुछ भी नहीं करना आपको, और backup ओवर पर क्लिक करना है। ओवर पर क्लिक करने के बाद आपको वाईफाई रहेगा, इसको वाई सेल्यूलर पर क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पर इस पर क्लिक करने के बाद आपको अगर आप वीडियो भी backup करना चाहते हो और वीडियो भी आप लेना चाहते हो तो यहाँ पर वीडियो पर भी ऑन कर दीजिएगा। तो मैं यहाँ पर वीडियो नहीं लेना चाहता हूँ तो यहाँ पर ऐसे रहने देता हूँ। तो यहाँ पर ऐसा हो चुकी है हमारी सेटिंग। अब यहाँ आपको, आपको यहाँ पर ग्रीन लाइन में एक backup का ऑप्शन दिख रहा होगा, जो कि यहाँ पर गूगल ड्राइव नेवर इस पर लिखा हुआ आ रहा है। इसके नीचे ही backup का ऑप्शन दिखेगा आपको ग्रीन कलर में। तो यहाँ पर इस पर क्लिक कर दूँ कर दे कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका जो मैसेज का backup है वो वो यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पर backup भी प्लीज़ वेट ए मोमेंट यहाँ पर इस पर लिखा हुआ आ रहा है और यहाँ पर ये backup होना चालू हो चुका है। तो यहाँ पर फिर इसको backup होने देते हैं हम और आगे के प्रोसेस प्रोसेस में आपको बता दूंगा। तो यहाँ पर ये backup हो रहा है, आप देख सकते हो। तो यहाँ पर इसको होने देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि backup है वो पूरा हो चुका है। अब यहाँ पर मैं सीधा बैक आता हूँ। बैक आने के बाद यहाँ पर मैं whatsapp को यहाँ पर अनइंस्टॉल कर रहा हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर जो है whatsapp में अनइंस्टॉल कर देता हूँ। अपना whatsapp अनइंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर अनइंस्टॉल कर दिया है। आप देख सकते हो यहाँ पर कोई भी एक कोई whatsapp नहीं है।
और मैं आपको फ़ोन में और भी बता देता हूँ, यहाँ पर कोई भी whatsapp नहीं है। अब यहाँ पर फिर से आपको प्ले स्टोर पर मैं जाऊँगा और यहाँ पर फिर से वही whatsapp यहाँ पर इंस्टॉल करूँगा। तो यहाँ पर मैं सिंपली लिख दूँ whatsapp लिख कर यहाँ पर सर्च कर दूँगा। तो यहाँ पर जो whatsapp है इसको इंस्टॉल कर लूँगा मैं, जो कि whatsapp है इसको मैं वहाँ पर इंस्टॉल कर रहा हूँ, जो कि मैं पहले whatsapp यूज़ करता था वही वाला whatsapp है ये, कोई भी जीबी whatsapp नहीं है, नॉर्मल whatsapp है। तो इसको इंस्टॉल होने देते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा जो whatsapp है यहाँ पर इंस्टॉल हो चुका है। अब यहाँ पर इसको सिंपली मैं ओपन करने वाला हूँ। तो यहाँ पर ओपन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर ओपन हो रहा है ये whatsapp. तो यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल वेलकम whatsapp यहाँ पर लिखा हुआ आ गया है। और यहाँ पर ऐसा इंटरफेस जो कि आप whatsapp शुरू शुरू में ओपन करते हो तो ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको एग्री एंड कंटिन्यू पर मैं क्लिक कर रहा हूँ। अब यहाँ पर मैं अपना फ़ोन नंबर डाल देता हूँ, जो भी मैंने वही उस अकाउंट में यूज़ किया था वो यहाँ पर मैं फटाफट से अपना डाल देता हूँ। फ़ोन नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको ओके कर देना है और यहाँ पर जो वेरिफिकेशन कोड आएगा वो यहाँ पर आपको भर देना है। ये अपना आप ही ले लेगा अगर आपके सिम कार्ड आपके इसी मोबाइल में है तो ये ऑटोमेटिक से यहाँ पर अलाउ कर देगा। और यहाँ पर कंटिन्यू कर देता हूँ मैं, कंटिन्यू और अलाउ अलाउ करते जाना है आपको, जो भी ये पूछे इसको अलाउ कर दीजिएगा। और यहाँ पर ये जो whatsapp है यहाँ पर ओपन हो चुका है। अब यहाँ पर आपको ये ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर इस पर जो दो ऑप्शन दिख रहे होंगे आपको, एक है स्किप का और एक है restore का। तो जो backup है वो यहाँ पर restore करना चाहते हो तो यहाँ पर इस पर क्लिक करना है restore पर। तो restore पर मैं क्लिक करता हूँ तो ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुल कर आ जाता है। और यहाँ पर जो हमारा जो भी डाटा था पहले वाले whatsapp में वो यहाँ पर restore हो चुका है। अब यहाँ पर आपको नेक्स्ट पर क्लिक करना है। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको जो भी अपना नाम रखना है यहाँ पर वो यहाँ पर आप रख सकते हो। तो मैं यहाँ पर अपना नाम रख लेता हूँ और यहाँ पर फिर से नेक्स्ट पर क्लिक करता हूँ। नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपका जो whatsapp है यहाँ पर ओपन होने के लिए तैयार है और यहाँ पर ये प्रोसेसिंग ले रहा है। तो इसको ओपन होने देते हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो कि मेरा whatsapp पे आप, आपको अगर अब फिर से यहाँ पर पूछे तो आपको नेवर कर देना और डन कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जो मेरा जो पहले जो जो भी चैट थी वो यहाँ पर आ चुकी है और यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर ये नहीं रहा है, मतलब चैट जो भी मैंने की थी वो यहाँ पर फिर से आ चुकी है और जो भी ग्रुप मेरे थे वो भी यहाँ पर आ चुके हैं। तो इसी तरीके से आप भी अपने जो चैट होती है whatsapp की उसको backup लेके अपने दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर सकते हो, या फिर इसी फ़ोन में अनइंस्टॉल कर रहे हो या फिर आपका फ़ोन रीसेट कर रहे हो तो इसी तरीके से backup लेके वापस से इसी चैट को यहाँ पर आप whatsapp में ला सकते हो। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर देना। और चलिए दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।